हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं करें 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 अटेंशन फ्लीज लेडिज जेंशलमेन, मैं आप लोगों से कुछ कहना चाहती दूँ, मैं आप लोगों का तहे दिल से शुक्री आदा करना चाहती हूँ, कि आप लोगों मेरे प्यारी बेहन जैस्मिन, और मेरे सीदे साधे जीजु की शादी की सालगेरा पे यहां उनकी अब क्योंकि दुला-दुलन को हाने में थोड़ा सा वक लग रहा है, तो I request you all कि आप लोग सब पार्टी का फुल आन मजा लीजेए, अब ही तो शादी को पस दो साल हुए, और पती-पती दोनों खुद की ही पार्टी से गाये, सोचे दस साल के बाद क्या होगा, मेरे अब कानों से दूर कही अकेले में रॉमांटिक पल बिता रहे हूँ ना फोन उठा रहे हैं ना कर रहे हैं, समझ ही नहीं आरा क्या करूँ पार्टी में ऐसे अकेले जाने में जह बहुत अजीब लगेगा मेंचे सादगा क्यों नहीं के दोस्त है? अर्या, अर्ये कैशी आवाज? यह तो जास्मिन के आवाज है, टो गोस्प! जास्में, जास्में, दर्माजा कोला, जास्में, दर्माजा कोला, जास्में, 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 जास्म अगों केटनाप पेर लिया, जास्मेर, oh my god, I'm coming. हलो, स्याइडी? काम करो, कमरेका कोना-कोना चान और एक-एक इंज ढूंडो, देखो, कोईने कोई सुडाग तो मिलनाएं चाहिए, हाँ, दर्जोग हांपे. क्या लगता है तुम्हें? जस्मेन को कोई उठा के लेकर गया या फिर, नहीं साथ, मुझे कुछ नहीं पता, मुझे कुछ सम्भबे नहीं आराए, मुझे बहुर टर लग रहे, अपलीज कुछ केजिये न साथ. जस्मेन के पती माना हू, वो का है? वो हम्दाबात गया थे एक बिस्निस मीटिंग के लिए जस्मिर और माना साथ में श्रामिन हुने आलति पार्टी में पर माना अभी तक आया क्यों नहीं पता नहीं सर वेसे आप मैं लाली माना का दोस्त सो आखाविन सो क्या मिला सर यहां पर खून के निशान में खिड़की बेदा इस तरह उनके निशान तो हैं हो सता ही है खून जस्मिन का ही हो और फिर किड्नापर शाहिद जस्मिन को इस खिड़की के रास्ते से ले गया होगा और फिर हाथापाई में जस्मिन को चोटा सकती है शाहिद यह खून इसलिए जस्मिन का भी हो सकता है सर यह देखे कहने और पैसे ऐसे के ऐसे ही सर मतलब यह किड्नापिंग लूट पार्ट के एरादे से नहीं होई सर अगर ऐसा है तो इस किड्नापिंग की वज़ा क्या है कोई न कोई तो वज़े जरूर है कोई तो वज़े जरूर है कोई यह देखो कुन से सने उन्गलियों के निशान इससे दो बात पक्टी होती है कि गड्नापर जस्मिन को इसी राष्टे से ले गया इसी राष्टे से सर किड्नाप करने वाला इन महमानों में से कोई हो सकता है सर, पार्टनी में इतने सारे लोग थे, किसी ने किटनैपर को देखा कैसे ने? वही तो, किसी ने तो देखा होता, आप लोग हम पर शक कर रहे हैं? क्यों नहीं कर सकते? मुझरिम जो कोई भी है, उसे इतना साफ-साफ मालूम था कि जैस्मिन के कमरे में चुप-चाप कहां से गुसा जा सकते? सारा आपको जो करना कीचें, लेकिन पलीज मेरी बेहन को दुणके लाएंगे, पलीज मैरे बाहरे हैं, पता ने वह कहां है, कैसे होगी, पलीज इस सार दुणके लाएंगे घबरहे हैं, मत. तुमारे बेहन को हम सही सलामत वापस ले आएंगे लेकिने एक बात याद रखना है या जितने भी महमाने कोई इस घर से बार नहीं जाएगा जब तक हम उन सब के उमलियों के निशान नहीं लेते कोई नहीं जाएगा यहां से कर दो कि नहीं जाल नहीं जाएगा हमना है याँ भी महमान रातोस आ दो खीम्छी झाल कर दो कर दो कि आया है यह अदे का मुझे कुछ एकुछ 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 कुछा कबसेत 강нет कुछ एकुछ एकुछ क्लिम कुछ खाँ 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 भाँ गुरियाँ को जीए फटाँ हुआ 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 क्वज लूप लूदाए्जी सर, मोबाइल कंपनी से बता चला है कि मानो की फून का आखनी लोकेशन दान रोड में ट्रेस हुआ है, कि पास से फून बंद आ रहा है, सर. तो कहीं जस्मीन के साथ मानो को भी तो किडनाप में किया, इस किडनाप अब नहीं है? सर, इसका मतलब ये जो कोई भी है, वो इन दोनों को जानता था, मतलब उसे पता था कि जैस्मीन का मिलेगी और ये मानव कहां होगा? है तो इनी में से कोई, कोई करेबी, पर कौन, कौन हो सकता है? इन में से तो किसी के हात पर या शरीर पर कोई आता पाई के, या किसी चोट के या खरुच के निशान भी नहीं, कौन हो सकता है? क्या हुआ लेलिट जी? हाँ? आपका फोन बज रहा है, उठाइए! जी किसका है फोने लेलिट जी? पता नहीं कोई लेंडनेंड के नंबर है, कहीं है किनेपर्स का फोन तो नहीं है? तो भीर बात कीजिए! जी हलो? खोन? लाशे? जस्मीन? जस्मीन तुम होगा? मेरे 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 म दोबरा फोन लगा। इसी नंबर पी क्या हुआ? सर फोन लग नहीं लग नहीं रहा? कुर्वी काम करो यह को जिस्मन की जान को खत्रा है पता लगा। यह फोड कहां से आया था? कुर्वी ओ माइ गाड़! इतने सारे चाकू? और हर एक चाकू पर खून लगा वहा है क्या हुआ इसा क्या हुआ यहा है? अब समन में आया जस्मिट की आवाज में इतना डर क्यों था? कही खूनी ने उसे भी अपना सिकारना बना लिया देखो, जितना स्यादा खून यहां पर पड़ा हुआ है और इतने सारे चाकू और हर चाकू पर यह खून मुझे लगता है यहां पर एक से ज्यादा हत्या हुए है यस एक मिनट यह क्या है? सचिन, वहां पर कुछ है चेकट कट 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 समाल को तैक्यू सर आप लोगों ने मुझे बचा लिया ना मेरी हड़ी पड़ी सूड़ी आती थी शेद यह वही तैखाना है इसके बारे में जस्मिन नह में बताय था सर जरूर लाशे ही कही होग यह सर तैखाना करे काय काम करो तैखाने में जाकर के देखो कुछ मिलता है लाशे ही या कुछ और करन तुम तारी के कसाथ जा सर कर दो कर दो कर दो यह पना पतुम में जाकर्फ़ प्राश्मौ। प्रॉक्स देना जड़ा? इचिता, पंकच, गर के भारवाल एसे में चेक करो. शायद जैस्मिन वहीं कहीं चीपी बेठी हो. सब्सक्राइब जड़ा है, जड़ा है? मुझा उप माई की बीधार नहीं दिखाएदे रहा है. भूल का भी कोई निशान नहीं दिखाएदे रहा है. खरे कोई दूसरा केमिकल्स ही नहीं इस्तिमान किया. खरे? जर प्लीज लेजर टॉच देना. एक जलोगे साब तरह के सारे चाकु बिल्कुल नए लगते हैं ऐसा लगता है जैसे खुनी ने जुर्म करने के एरादे से करीता था नहीं नहीं सच्छी यह चाकु नहीं नहीं हैं एदक उन चाकुआ पर अभी भी जंग लगी हुई है लेकिन इस तरह गुम्रा करके मुझ्रिम पाना क्या चाता था इस कमरे में इसे केमिकल का इस्तमाल किया गया है तो इस मेजर टॉच के रोशने में वह हिस्सा नारंग की तिखाई देगा इस कह है? इन बहुत सिर्फिरा है दुषिंद अरी बात इन सभी चाकूँ पर जो एक फून लगा हुए ना ये खून असली खून है आसर लेकिन पता नहीं के इस सारे चाकूँ पर खून एक ही इनसान का है या पर अलग अलग इनसान के जिनों ने यहापे हमला किया सबसे बड़ी बात यह है कि ये चाकू उस वक्त यही थी जब जैस्मिन अललित को फोन किया था अगर खूनी फरार हो गया था तो फिर वो अपने साथ ये चाकूँ क्यों नहीं ले कर गया साई करो दुश्यन क्योंकि अगर खूनी को लाशे ठिकाने लगाने का वक्त मिला था तो फिर उसे ये हत्यार भी यहाँ छोड़ने नहीं चाहिए थे लाशे ठिकाने लगाने मतलब तैखाने में लाश नहीं मिले नहीं सर, नीचे लाशे तो नहीं थी मगर एक अजीब तरह के दो केमिकल्स मिलें तेस्काना बाग की है इसका मतलब यह है कि जब लाशे देखकर जैस्मिन ने ललित को फोन किया उस वक्त वो खोनी इसी फार्माउस में मौझूद था I just hope, जैस्मिन सही सलामत हो दुशंत, आप लोग एक काम करो आप लोग बागी का फार्माउस अच्छी तरह से चेक मैं तब तक यहीं पर एक टेंपरेरी फारेंसिक लेब बना लेता हूँ क्योंके काफी सारे सबूत बिखरे पड़े यहां कहीं कोई सबूत खराब नहीं होना चाहिए कुछ पता चला है सारूंके साथ वो केमिकल का मिश्रन नागे रहे क्या पता तो चला है दुशंत लेकिन मैं ये सोच कर हैरान हूँ के उस केमिकल का यहां पर क्या का सर बताईए तो सही शायद हम किसी नतीजे पर बहुत सकें तारिका को यहां पर जो केमिकल मिला है वो एक एंबाल्मिंग फ्रूइड है एंबाल्मिंग फ्रूइड है आँ सचन एक ऐसा तेल जो लाशों पर लगाया जाता है लाशों को सड़ने से रोकने के लिए ये काम तो सर फ्यूनर हो गया होता है ना राइट योर एपसिलूटली राइट दोशंत और यही सोचकर मैं परेशान हूँ कि कोई आदमी इस तरीके का तेल लेकर के क्यों घूमेगा कोई खूनी लाशों को प्रिजर्व करने की कोशिश क्यों करेगा शायद इस ही वज़ा से जिस वज़ा से उसने इन सारे चाकूँओं को नया दिखाने के कोशिश की ताकि हमें गुमराह कर सके और मौत के सही वक्त का पता न चले ताट्स पॉइंट सचिन मुझे यसे लगता है कि जैसमिन ने चो लाशे देखी है हो सकता है कि वो लाशे आजके ना हो बलकि बहुत पूरानी लाशे हो आपसिलूटले रइट मुझे लगता है खोनी जब लाशों को तैخाने से बाहर लेकर के जा रहा था जरूर किसी न किसी लाश का कोई न कोई हिस्ता फर्ष से लगड़ का गया और इसी लिए वोय अंबाल में प्लूइड फर्ष पर लगगया सर्थ सर्थ जल्दी जल्दी बाहर मारों मिलाए जैस्मीन का पती बहुत खायल है सर्थ बाहर कहीं भी जैस्मीन नहीं है सर्थ सर्थ वहाँ पर दें मानव निकाल अज़ निकाल अज़ मानव मानव किस नहीं किया हिए मानव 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 आगे कोड़ो मानव इसके आला तो बहुत कमबीर है इसीदा एमिलेंस को फोन करो जल्ड़ो किसी ने बड़ी बेरहनी से महा रहा है ललित जैस्मीन नहीं कुछ कहा था नहीं वो तो खुद बहुत बुरी हालत में थी शब्दी तक नहीं निकल रहे थे इसके जुबाल से इशाद मानव यह अत्ता बाया था जब जैस्मीन को इदर से ले जाया जा रहा था अब लिफ पांच मेट में आ रही है ठीक है चलो जबार गेट ते चलते चलते मानव उटा बार सर्विंगर साब और कितना समय लगेगा दाई गंटे हो गएं सर सचिन रुको जार फॉरेंसिक साइंस के एनलेसिस में वक्त लगता है जानते हो ना तुम एनिवे एनेगो इमोग्लोबिन ट्रांसफॉर्मेशन के जरीए हमने पता लगा लिया है कि इस घर में जहां कही भी खून पड़ा हुआ था और जिन चाको पर खून लगा हुआ था वो खून दो दिन पुराना है इसका मतब यह है कि इस फार्माउस में गुना हुए पूरे दो दिन बीच चुके है हाँ दुशंद इन में से किसी भी खून का सैंपल फ्रेश नहीं है और एक बात हर खून का डियन है अलग-अलग है मतलब अलग-अलग लोगों के खून पज़शर ये गुल मिला के कितने डियने मिलें आंको सचिन जितने चाकुएं सब पर अलग-अलग लोगों का खून है इसका मतलब जितने चाकुएं उतनी लोगों के खून का डियने है यह है यह मुजरम ज़रूर सफावा उससे पहले कभी आया होगा तब ही उसको यहां के कोने कोने का पता है तर्ट जार्ट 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 द सेस्वागा पंकाच औंकाच औंकाच पंकाच पंकाच ढमीडेख दो अंकाच पंकाच आपके करो हो पंकाच अंवल अलो, अबिलेक्स? एकोनी इस वक्त पी तो यहां वचुद नहीं छोड़ दो छोड़ दो मेरी जास्मीन को 120 by 80 जास्मीन लुको लुको एक गंटे के बाद इनको इंजक्शन देदेना अब कैसी तबीयते मानों के? इनके किसमत अच्छी है वह इंटर्नल बीडिंग नहीं हुआ वरना बचना मुश्किल था बाद कर सकते हैं? जी हां, अभी होच में आये हैं को हैंसे? जास्मीन जास्मीन मानो रुको मानो गबरामत जास्मीन को हम लोग कुछ नहीं होने देंगे तुम तुम ज़र ठीक से याद करके बताओ कि वामा उसमें क्या हुआ था? मेरी जान को खत्रा था और जास्मीन की भी जान को खत्रा? किसे? किसे था? कहीं दिनों से कुछ लोग मुझे फोन करके पच्पन क्रोड की मांग कर रहे थे और एनिवर्सरी की रात को भी मेरा पीजा कर रहे थे मुझे ग्या पता था? अगर मैंन की बात नहीं मानूगा तो वो मेरी जास्मीन को निशाना बनाएंगे क्या तुम्हें पता था कि उन्होंने जास्मीन को फार्म हाउस में रखा हुआ है? हाँ क्योंकि जास्मीन ने मुझे वहाँ से फोन किया था मदद के लिए उन्होंका चेरा याद है तुमका? हाँ, हाँ सर क्यों थे वह लोग? मनू क्यों थे वह लोग? ओ नू, ज्यादा स्ट्रेस होने के वज़े से ये फिर से बेहोश हो गये हैं वहाँ सारे अलो क्या? पंकज बेहोश हो गया? सरी ये पंकज ठीक तो हो जाएगा ना और ये इसके गले में जो पिल लगावा था ये क्या है? सचिन एक रिफ्लेक्स फिरिजर है और इस पिन के चुबने की वज़े से पंकज अपने चलने फिरने हिलने डूले की ताकत हो चुका है ये टेंप्रेरी पेरलेसिस हो चुका है इसे फिर गब्रामत टेंप्रेरी है फिर भी सर एलाज तो है ना मैंने कहा ना टेंप्रेरी है इसका असर धीरे धीरे अपने आप खातम हो जाएगा जोन वारे सचिन ये जो इंजेक्शन में रेडी कर रही हूं इसे पंकज तोरन ठीक हो जाएगा सर्फ कैसी तो बेटर पंकज की? माच बेटर पंकज को ये सुई लगी तो लगी कैसे? तुशंत मुझे लगता है खूनी ने वहाँ उस तरफ जरूर कोई ऐसा जोगार फिट करके रखा है जिससे ये सुई उसने पंकज को मारी है तुम लोग उदर चेक करो, जरूर कुछ मिलेगा, I'm sure जिस वक्त पंकज यहां नीचे गिरा वो यहां था यानि कि सुई उसे यही आसपास से लगी है सुई पंकज को कॉलब उनके उपर लगी है वो भी आगे की तरफ से मगर उसे वो दिखी नहीं मतलब की यह ट्रॉर आदा खुला हुआ है तो यह चक्कर है इसका मतलब यह है कि जब पंकज ने यह ट्रॉर खोला होगा तो इस पिस्टिन के जरीए वो सुई उसे यहां लगी होगी और वो रिचे किर गया और यह सारी के सारी प्लानिंग खुणी ने जैस्मिन के लिए की थी लेकिन फसकिया विचारा पंक अच इग्जाट्ली यह जैस्मिन को आस्तमा अटेक आया था ना और जब किसी को आस्तमा अटेक आता है तो सबसे पहली चीज डूड़ता है वो पंप जो शायद इसी ड्रॉर में होगा लेकिन ड्रॉर से यह पंप निगालने की बजाए उसने ललित को फोन कर दिया और वहीं मुझरिम की प्लान में उल्टी पड़ गई और जैस्मिन को यह पहले से ही पता था कि यह अस्तमा पंप इस ड्रॉर में रखा हुआ है बिलकुल अब उन सभी लाशों के रास तक हमें वो केमिकल ले जाएगा जिसका इस्तमाल उन लाशों को प्रिजर्व करने के लिए किया जाता है इंडियन मेडिकल ग्रॉप से आए मुर्दागर की जांच कर दी है क्या हूँ असर? क्या बत है? बात ने बताएंगे क्या बात करें सर आप ऐसा कैसे हो सकता है जरूर आपको किसी दे गलत बताया है सर लाशी तो कब क्यो वापस आ गई? हम् वापस आ गई? मतलब बाहर गई थी देगा सर चोर की दाड़ी में तिन का देगो सब कुछ पूरी सच्चाई के साथ ठीक ठीक बताओ CID के सामने जूट बोलना ठीक नहीं समझे क्या? CID? आप लुग CID के है? जी हाँ सच अगलवाने के लिए कभी-कभी ऐसे खेल खेलने पड़ते है क्या चक्कर ही है? साव, आपसे तीन दिन पहले हम तोनों ने थोड़ी जादे पीली थी मुर्दा घर में कोई आया और लाशे चुरागर ले गया लेकिन लाशे तो अगली दिन दोपर को अपने भी आपस आ गई थी इसके लिए हमने किसी को बताना जरूरी नहीं समझा अच्छा जरोरी नहीं समझा और यह लाश कले नहीं, इसके लिए जो तेल लगाते ने लाशों पे खो तुम लोग लगाते हो नहीं साब, नहीं साब वो काम आता है यह काम करने के लिए तो कुछ खास लोग होते हैं ऐसी दो धॉकान हैं इस इ theatrical कॉन कॉन से तुकाने है इस्क्यूज मी कईयस आप किसकी मोट हो गई मोट तो किसी की नहीं वही किसी की नहीं तो फिर आप यहां क्या करने आए ससी आईडी जी अच्छा यह बताओ कि आज से दो दिन पहले यहां से 25 किलोमीटर तूर एक फार्माउस पे हमें काफी लाशे मिली है जिनने इंबाम किया गया था यानि कि साफ सुतर करके सजाया गया था जैसे कि तुम करते हैं लेकिन लेकिन मैं तो किसी भी फार्माउस पर गया ही नहीं सर लाशों को सजाने अगर आप नहीं गया थे तो बिर हो सकता है कि वो चोर जिसने मुर्दागर से लाशे चुराई है वो लाशे लेके तुम्हारे पास आया हूँ मुर्दागर से चुराई लाशे लेकिन कोई लाशे क्यों चुराएगा सर ये तो अब आप बताएं यहां तो आप ही रहते हैं ये ये काम जरू आशोक का होगा साहब क्योंकि मेरे आलावा ये एक वही है जो लाशों को सजाने का काम करता है अशोक को तो लगवा मार चुका है और वो चल फिर नहीं सकता और बचे सिर्फ तुम तो होच सकता है कि ये काम तुमारा नहीं सार मेरे और अशोक के अलावा ये काम एक और आदमी कर सकता है कौन हो? ये वही चोरे सार जिसने तीन दिन पहले मेरी दुकान से लाशों को सजाने वाला तेल चुरा लिया आईए सर, मैं आपको बताता हूँ उसने तेल कहां से चुराया यही से चुराया उसने लाशों पे लगाने वाला तेल यह तेल, किसने चुराया यह तेल? यही तो पता निये साब, अगर मुझे मालूम चल जाए, तो उसकी टंगडी तोड़ दूँगा मैं एक मिदे, एक मिदे, तेल के अलावा आप यहां से कुछ और भी चुरी हुआ क्या, पैसे और अगर है? नहीं सर, सिर्फ तेल जाने कि कोई ऐसा इंसान, जिसका मकसद सिर्फ तेल चुराना था, उन लाशो पर लगाने के लिए, और वो खुद ये काम जानता था है ऐसा कोई आदमी? साब, मैंने ये कला तो सिर्फ केतन को सिखाई थी केतन? कौन है ये केतन? एक लड़का था मेरे दुकान पर काम करता था, बहुत अच्छा था, लेकिन पता नहीं कहां से उसे शराब पिने की लत लग गई साब, बस मजबूरी की वज़े से मैंने उसे नोकरे से निकाल दिया अभी का मेली कई केतना पक्पू, रेनोल्डो पता है, रेनोल्डो, उसकी तरह हाओ में आऊँगा और बेक्खेम के तरह गोल करूँगा, अब देखा, देख तू पक्पू, पक्पू, देखा रेक कोन है बाई कोन है बाई तू, लगता है तेरा नशा बहुत हो किया, उतारना पड़ेगा यह, यह, क्या कर रहे है आप, तेरा नशा उतार रहे है, क्यो भई, आभी आभी तो चड़िये, उतार क्यो रहे है क्योंकि CID के गोल करने का तरीका तुझे सिखाना है CID? हा, CID. बता, लाश को प्रिजर्व करने का तेल किसके लिए चुराए था? बता तो बता तो साब दो लगती साब मेरे मेट्रिक बार में मिलेते वो कह रहे थे कि अगर तुम हमारे लिए तेल चुराओगे और लाश को प्रिजर्व करोगे तो हम हर बार तुम्हारे शराब कर बिल देगे जाब नाम नम्मर एड्रेस को 7 का? है जाब एक मीनिट देखता हूँ विर्चू विर्चू वि प्याम लिए विर्च विर्चू विर्चू कर दो कर दो, अ अगजाब लाटाई थाज। फ्लब स्ट रहाई। प्लब स्ट वर रहाई। इंग पॉर्ड़्वी्ज रहाई। मिर्ण बिन्मों शॉप ऑट व्लब डिर्प भाजय में थाज़ झालो नो ख। कि दो हो रहाई। कर दो कि तूम लोग यहांने की अशिकरी तूम लोगो ने इमत तो जो फ्री में मिलती है सि आइडी आज सी आइडी ऐसा जूम कर के सि इएडी ने बज सकते हो है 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 एक मासूम की जान लेकर क्या मिला तुम तोनों को हमारी कोई आपके तुसमारी नहीं थी सर्थ हम मिस्तिर मुझे पैसे के लिए मारा है किस ने दिये तुम्हे वो पैसे बढ़ो अपरेशनी सेक्सेस्फुल पेशन का स्पेशल वार्ड में लेके जाओ, okay? आपने तो कमाली कर दिया मड़ो वैसे स्पेशन की बचने की कोई उमीदी नहीं थी कमाल तो करना ही था आकर शेयर की नामी गिरामी आठ सर्जन तो है रहाँ आप लोग… CID CID? क्या बात है सर? वो क्या है कि हम एक ऐसे सर्जन की जर्वत है CID वाले किसी सर्जन को ढूंड रहे? किसी सर्जन को नहीं हम इसी सर्जन को ढूंड रहे है मेरी तलाश? लेकिन मैंने क्या किया? गुना किया है तुमने गुना चलो हाँ मैंने इन दोनों से कहा था जैस्मिन को किड्नाप करने के लिए अगर क्यों? पैसो के लिए पच्पन करूर की मान रखने के लिए तुम्हें पैसों की क्या ज़ूरत? तुम्हारा तु सर्जन का करियर भी अच्छा कासा चल रहा है फिर अपनी बेहन के साथ ऐसा क्यों किया तुमने? क्योंकि मुझे और पैसे चाहिए थे और? क्योंकि पैसे कितने भी हो, कम ही होते हैं न? ओ, तो तुम मानती हो कि पैसों के लालच ने तुमसे यह गुना करवाया हाँ पैसों के लिए जस्मिन को किड्नैप किया तुमने तुमने तुमनों को दमकी बारे फोन करने बंद क्यों कर दिये देखे प्लीज मेरे सर पहले से बहुत दर्द हो रहा है प्लीज, आप मुझे और सवाल मत पूछे मैंने अपना गुना कबूल कर लिए न? तो आपको मुझे जो सजा देने आप दी दीजे लेकिन, प्लीज, मुझे और सवाल मत पूछे प्लीज तुम्हारे सरदर्द की दवाई मेरे पास है तू? लेकिन मैं आपको और क्या बता हूँ मैंने सब कुछ तू आपको बता दिया ना मैं आपको और क्या बता मानो को जिन्दा क्यों छोड़ा तुमने क्योंकि अगर उसे मार देती तो पैसे कौन देता और वो ड्रार में जो पिन थी उसका क्या चक्कर है किसने लगाया था वो क्या ना में उसका वो उसका ना क्या और कि जो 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 हानुष का गायी जेल से भागवक तो नहीं गई सी आएडी के हाथ औंजयाच तक कोई खुली भागा नहीं और कभी पागेगा भी नहीं तो फिर आप लो जया आप लो किया है दो दो सवाल पुछने हैं सवाल कैसे सवाल है सवाल नमबर एक, अगर बिर्जियों और खालिया ने जस्मिन को अपने कमरे में से किड्नाइप किया, तो फिर वहाँ पर जो खून मिला था, वो उन दोनों का क्यों नहीं? सर शायद ऐसा सकता कि उनने किसी और को बेजाओ जस्मिन को उठाने के लिए? हाँ, किसी और को बेजा होगा, सवाल नमबर दो, अगर खूनी ने वो जहरी लापिन उस ड्रॉर में लगाया था, जस्मिन के लिए, उसे ये कैसे पता था कि जस्मिन आकर वो ड्रॉर खोलेगी ही खोलेगी, ये तो कोई अंदर का ही आदमी कर सकता है ना, तो फिर बताओ, को बचाना बूल गया, मुझे ललिट पे शक है, ललिट का नाम लेने से कोई फाइदा नहीं है, तो कि जस्मिन को तुमने मारा है, सब मैंने, मैं बना अपनी बीगों क्यों मारूँगा, ये सब जूट है, मैंने अपनी बीगों नहीं मारा, जस्मिन के कमरे में जो खोन मिल जूट है, वो तुम्हारा ही है मानँ, वो खोन तुम्हारा है, ये, हाँ, और CID को को तुम्हारे बारे में सब कुछ मैंने बताया, सब्स्च今天 अचिए? वह जगा एंवे दो बात्व करा अगी है आजय करीज करना मugg? ही यह अजय करा हॉई आजय कर्ण खक लेदूद में आजय कर को आजय novक barking ही म कर दोलह कर्णार्पी आज आजय कर्णार्बने से याजय कर्णार्बने स differenti ही भंभी है यह अजय कर्णार्पी हुआ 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 है क्या लगा तुमें कि अनुष्का की बेटी को किड्नाइप करके उससे सारे अपने गलत काम करवाने से सारे उल्दाम उस पर जाएंगे तो अनुष्का ने जब अपना बयान दिया ना तब ही हम समझ गये कि अनुष्का सच छुपा रही है हाँ बस यह एक गल्ती गरभठा में जास्मीन को माना मेरी वजबुरी थी उस्की असना कि मयरे समें तंग आ गया था चुट करा पाना चाहता था उसे में अगर उसकी जगे तुमें ऐसे कोई बीमारी होती तो क्या उसे तुमारे साथ ऐसी करना चाहिए था तेंशन की वज़े से जसमीन का अस्तमा बढ़ता है यह तुम्हें बता था और तुमने उसका गैर फायदा लिया तुमसे फार्माउज ले गए है पिर मैंने उसे नीम की गोली देकर सुला दिया और सोचा जब उठेगी तो लाश और खुन देकर उसका अस्तमा बढ़ जाए उसे जहरी लिपिंट जुप जाएगी बगर उब बंच गई और फिर मैंने उसे रख कहा ओवट उसका खातम कर दिया लानत है तुम परमानव लानत है अपने पत्नी से छुटकारा पाने के लिए तुमने उसका खून कर दिया तुम्हें जीने का कोई हक नहीं कोई भी हक न तुम्हें बराबर सजादेगा